Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहां पर UPSC Prelims एग्जाम 2023 के लिए मॉक टेस्ट की सीरीज चल रही है। आज आपका इसी क्रम में Mock Test-10 है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। संविधान में संशोधन राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही आरंभ किया जा सकता है। सभी संविधान संशोधन विधेयकों को प्रत्येक सदन में साधारण बहुमत से पारित किया जाना आवश्यक है। हमारे संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया अनुच्छेद 368 में वर्णित की गई है। यानी संविधान संशोधन जो होते हैं वो अनुच्छेद 368 के प्रक्रिया को फॉलो करके होते हैं। संविधान संशोधन का आरंभ संसद के किसी सदन में इस प्रयोजन के लिए विधेयक को पुनः स्थापित करके किया जा सकता है। विधेयक को या तो किसी मंत्री या किसी गैर सरकारी सदस्य द्वारा पुनः स्थापित किया जा सकता है और इसके लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। देखिए यहां पर लिखा हुआ है सभी संविधान संशोधन विधेयकों को प्रत्येक सदन में साधारण बहुमत से। तो देखिए संविधान संशोधन का कोई विधेयक आएगा तो ऐसे विधेयक को विशेष बहुमत से, अर्थात सदन की कुल सदस्य संख्या का बहुमत और सदन के उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से पारित किया जाना अनिवार्य है। यानी साधारण बहुमत से नहीं बल्कि विशेष बहुमत से पारित किया जाना अनिवार्य है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन गलत हैं, तो आपका सही आंसर होगा पहले का डी, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा। दूसरा प्रश्न है आपका, संविधान की प्रस्तावना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। प्रस्तावना में कहा गया है कि संविधान भारत की संविधान सभा से अपना प्राधिकार प्राप्त करता है। भारतीय संविधान प्रस्तावना से आरंभ होने वाला विश्व का पहला संविधान था। प्रस्तावना संविधान का भाग है तथा संविधान की व्याख्या में स्पष्टता प्रदान करती है। संविधान भारत के लोगों से न कि संविधान सभा से अपना प्राधिकार प्राप्त करता है। जैसा कि संविधान की जो प्रस्तावना है उसकी स्टार्टिंग में कहा गया है हम भारत के लोग, तो आप समझ गए होंगे कि संविधान जो है वो भारत के लोगों से अपना प्राधिकार प्राप्त करता है न कि संविधान सभा से। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन आपका यह भी गलत है। देखिए भारतीय संविधान प्रस्तावना का आरंभ करने वाला विश्व का पहला संविधान नहीं है, बल्कि अमेरिकी संविधान जो है ये विश्व का पहला संविधान है जिसने अपने संविधान में प्रस्तावना को जोड़ा था और हम लोगों ने इन्हीं से प्रस्तावना को फॉलो किया है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी गलत हो जाएगा। यहां पर आपका तीसरा वाला कथन यहां पर बिल्कुल सही है।
देखिए, आपको याद होगा 1973 में केशवानंद भारती वाद में सुप्रीम कोर्ट ने व्यवस्था दी कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है और यदि संविधान में कहीं स्पष्टता की कमी है तो न्यायपालिका प्रासंगिक प्रावधानों की अपनी व्याख्या के लिए प्रस्तावना का सहारा ले सकती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा सेकंड का बी वाला, केवल थर्ड। तीसरा प्रश्न है आपका, यदि भारत का राष्ट्रपति संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत प्रदान की गई अपनी शक्ति का प्रयोग करता है तो राष्ट्रपति किसी राज्य के लिए अध्यादेश की उद्घोषणा कर सकता है। उच्च न्यायालयों की शक्तियों को उच्चतम न्यायालय द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। राष्ट्रपति को, को कुछ मूल अधिकारों के प्रवर्तन को निलंबित करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। वह राष्ट्रीय आपात का विस्तार देश के केवल कुछ भागों में कर सकता है, पूरे देश में नहीं। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ राष्ट्रपति को राष्ट्रीय आपात के दौरान मूल अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए किसी भी न्यायालय में आवेदन करने के अधिकार को निलंबित करने की शक्ति प्रदान करता है। हालाँकि चवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा इसकी शक्तियों को सीमित किया गया है। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति अनुच्छेद 20 और 21 द्वारा प्रत्याभूत मूल अधिकारों को प्रवर्तित कराने हेतु न्यायालय में आवेदन करने के अधिकार को निलंबित नहीं कर सकता है। यानी कि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ का जब राष्ट्रपति प्रयोग करेगा तो उस समय राष्ट्रपति आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 को प्रत्याभूत करने वाली जो शक्तियाँ हैं, इनको निलंबित नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा तीसरे का सी, राष्ट्रपति को कुछ मूल अधिकारों के प्रवर्तन को निलंबित करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। चौथा प्रश्न है आपका, हाल ही में सुर्खियों में रहा जेनोट्रांसप्लांटेशन है। किसी पादप को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने की तकनीक, विभिन्न प्रजातियों के बीच अंगों का प्रत्यारोपण, रानी विहीन कॉलोनियों में मधुमक्खियों को आकर्षित करने की तकनीक, जीवों के विशिष्ट समुदायों के बीच माइक्रोबायोटा में परिवर्तन। जेनोट्रांसप्लांटेशन विभिन्न प्रजातियों के बीच कोशिकाओं, ऊतकों या अंगों के प्रत्यारोपण, अंतर्रोपण अथवा निषेचन से संबंधित एक शब्द है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा चौथे का बी वाला, यानी विभिन्न प्रजातियों के बीच अंगों का प्रत्यारोपण। पांचवां प्रश्न है आपका, भारत में मार्शल लॉ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौंतीस में मार्शल लॉ को परिभाषित किया गया है। मार्शल लॉ और राष्ट्रीय आपातकाल दोनों को देश के किसी भी हिस्से में लागू किया जा सकता है। देखिए, आपका पहला वाला कथन सही नहीं है। मार्शल लॉ को संविधान में कहीं भी परिभाषित नहीं किया गया है या अंतर्निहित है। इसके अतिरिक्त संविधान में कोई विशिष्ट या स्पष्ट प्रावधान नहीं है जो कार्यपालिका को मार्शल लॉ घोषित करने हेतु अधिकृत करता हो। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। हालाँकि जो आपका आर्टिकल 34 है, ये किसी क्षेत्र में मार्शल लॉ लागू होने की स्थिति में मूल अधिकारों पर प्रतिबंधों का प्रावधान करता है, लेकिन फिर भी मार्शल लॉ को डिफाइन नहीं किया गया है।
सेकंड वाला कथन यहां पर आपका बिल्कुल सही है। मार्शल लॉ और राष्ट्रीय आपातकाल दोनों को किसी भी विशिष्ट क्षेत्र में लागू किया जा सकता है। हालांकि राष्ट्रीय आपातकाल का दायरा कहीं अधिक व्यापक होता है और राष्ट्रीय आपातकाल को पूरे देश में लागू किया जा सकता है, जबकि मार्शल लॉ को किसी एक हिस्से में। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन सही है, आपका सही आंसर होगा पांचवें का बी, केवल दो। छठवां प्रश्न है आपका, भारत में पदोन्नति में आरक्षण लागू करने के दौरान अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों से संबंधित लोगों के प्रतिनिधित्व के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, लोक नियोजन में लोगों के किसी वर्ग के प्रतिनिधित्व की अपर्याप्तता को दर्शाने वाले मात्रात्मक आंकड़े एकत्र करने के लिए राज्य बाध्य है। पदोन्नति संबंधी पदों में आरक्षित श्रेणियों के प्रतिनिधित्व की अपर्याप्तता के आकलन का उत्तरदायित्व केंद्र सरकार पर है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने पदोन्नति में आरक्षण को लागू करने के दौरान अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों से संबंधित लोगों के प्रतिनिधित्व का निर्धारण करने के लिए केंद्र और राज्यों द्वारा मात्रात्मक आंकड़ों को एकत्र करने की आवश्यकता को समाप्त करने हेतु केंद्र सरकार की जो याचिका थी उसको अस्वीकार कर दिया है। देखिए, एक वाद आया था सुप्रीम कोर्ट के सम्मुख सन 2006 में, जिसका नाम था एम नागराज वाद। यानी एम नागराज वाद और एक वाद आया है जनरल सिंह वाद। जनरल सिंह कर जो वाद आया है वो सन 2018 में आया है। तो एम नागराज वाद और जनरल सिंह वाद में न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के अनुसार राज्य मात्रात्मक आंकड़ों को एकत्र करने के लिए बाध्य है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। अब देखिए, इस वाद में कहा गया है, यानी जनरल सिंह वाद में ये बात कही गई है कि पदोन्नति संबंधी पदों में आरक्षित वर्गों के प्रतिनिधित्व की अपर्याप्तता के आकलन का उत्तरदायित्व राज्यों पर होना चाहिए, ना कि केंद्र सरकार पर। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, यानी उत्तरदायित्व केंद्र सरकार पर नहीं है बल्कि राज्य सरकारों पर है। तो यहां पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है, आपका सही आंसर होगा छठवें का ए, केवल एक। सातवां प्रश्न है आपका, भारतीय परिषद अधिनियम 1861 ने निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से प्रावधान भारत में पहली बार प्रस्तुत किया या किए? भारतीय प्रशासन में अध्यादेश जारी करने की शक्ति, वायसराय की परिषद में गैर सरकारी सदस्यों के रूप में भारतीयों का नाम निर्देशन, भारत के राज्य सचिव का नया पद। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। भारतीय परिषद अधिनियम 1861 ने वायसराय को आपातकाल के दौरान विधान परिषद की संस्तुति के बिना अध्यादेश जारी करने का अधिकार प्रदान किया और ऐसे अध्यादेश की अवधि छह माह थी। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहां पर आपका सेकंड वाला कथन यह भी सही है। इस अधिनियम ने भारतीयों को विधि निर्माण की प्रक्रिया में शामिल करके प्रतिनिधि संस्थाओं की शुरुआत की। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन यह भी सही है। देखिए, अठारह में इसमें तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कैनिंग ने अपनी विधान परिषद में तीन भारतीयों, बनारस के राजा, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव को नाम निर्दिष्ट किया था।
यहां पर आपका तीसरा वाला कथन यहां पर सही नहीं है। देखिए, भारत के राज्य सचिव का जो पद है यह अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के तहत सृजित किया गया था, ना कि इकसठ के अधिनियम के तहत। तो यहां पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है सातवें का बी, केवल एक और दो। आठवां प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक के तहत भारतीय संघ की अभिव्यक्ति में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से शामिल हैं? राज्य, संघ राज्य क्षेत्र, ऐसे राज्य क्षेत्र जो भविष्य में भारत द्वारा अर्जित किए जाएं। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। भारतीय संघ की तुलना में भारत का राज्य क्षेत्र एक व्यापक अभिव्यक्ति है, क्योंकि भारतीय संघ में केवल राज्य शामिल हैं, जबकि भारत के राज्य क्षेत्र में न केवल राज्य बल्कि संघ राज्य क्षेत्र तथा ऐसे अन्य राज्य क्षेत्र भी शामिल हैं जिन्हें भारत सरकार द्वारा भविष्य में अर्जित किया जा सकता है। तो देखिए, यहां पर बात हो रही है भारतीय संघ की, न कि भारत के राज्य क्षेत्र की। तो भारतीय संघ में केवल और केवल राज्य शामिल हैं और बाद बाकी संघ राज्य क्षेत्र या ऐसे राज्य क्षेत्र जो भविष्य में राज्य द्वारा अर्जित किए जाएं, ये भारत का जो राज्य क्षेत्र है इसमें ये दोनों शामिल हैं, जबकि भारतीय संघ में केवल और केवल राज्य शामिल हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर है आठवें का ए, केवल एक। नौवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली को परिभाषित करने वाली विशेषता या विशेषताएं हैं? कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के मध्य शक्तियों का सुस्पष्ट पृथक्करण, कार्यपालिका का विधायिका के प्रति उत्तरदायी होना, केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। सरकार की संसदीय प्रणाली में शक्तियों का स्पष्ट पृथक्करण नहीं होता है और यहां पर कार्यपालिका विधायिका का एक भाग होती है, यानी कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। जो सरकार की संसदीय प्रणाली है इसमें कार्यपालिका जो है विधायिका के प्रति उत्तरदायी होती है, जबकि सरकार की जो राष्ट्रपति प्रणाली है उसमें कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है, जबकि इसमें होती है। तीसरा वाला कथन आपका गलत है। देखिए, यहां पर केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों की बात आती ही नहीं है। इस सरकार की संसदीय प्रणाली राज्य के शासन तंत्र को परिभाषित करती है। शक्तियों के विभाजन का सरकार की संसदीय प्रणाली से कोई संबंध नहीं है, क्योंकि शक्तियों का विभाजन स्वयं शासन तंत्र को परिभाषित करने के तरीकों के बजाय राज्यों के विकेंद्रीकरण और स्वायत्तता से अधिक संबंधित है। यानी कहने का मतलब यह है कि सरकार के संघीय रूप से संबंधित है, न कि सरकार की संसदीय प्रणाली से संबंधित है ये। यानी ये वाला जो टॉपिक है यहाँ पर, तीसरा वाला जो टॉपिक यहाँ पर दिया हुआ है, तीसरा वाला जो स्टेटमेंट यहाँ दिया है, ये सरकार की संघीय रूप से संबंधित है, न कि संसदीय प्रणाली से संबंधित। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है, तो आपका सही आंसर होगा नौवें का सी, केवल दो।
दसवां प्रश्न है आपका, संपत्ति के अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से सही है? यह एक विधिक अधिकार है, इसे संसद की एक साधारण विधि द्वारा सीमित किया जा सकता है। उल्लंघन के मामले में पीड़ित व्यक्ति इसे प्रवर्तित कराने के लिए सीधे उच्चतम न्यायालय जा सकता है। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, संपत्ति का अधिकार जो कि पहले आपके मौलिक अधिकारों का पार्ट था, यानी संविधान के भाग तीन में यह अनुच्छेद उन्नीस एक एफ और अनुच्छेद इकतीस में ये पहले वर्णित था, लेकिन चवालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ है नाइनटीन सेवेंटी एट में, उसके द्वारा इसको यहां से हटाकर संविधान के भाग बारह में आर्टिकल तीन सौ ए में इसे रख दिया गया। तो वर्तमान में यह एक विधिक अधिकार है, न कि मौलिक अधिकार। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन यहां पर यह बिल्कुल सही है, इसे साधारण विधि द्वारा, इसे संसद की एक साधारण विधि द्वारा सीमित किया जा सकता है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन यह भी सही है। तीसरा वाला कथन यहां पर बिल्कुल गलत है। उल्लंघन के मामले में पीड़ित व्यक्ति अनुच्छेद बत्तीस के तहत इसके प्रवर्तन के लिए सीधे उच्चतम न्यायालय नहीं जा सकता है। तो यहां पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। यहां पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है दसवें का ए, केवल एक और दो। ग्यारहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से सिद्धांत संविधान सभा द्वारा पारित उद्देश्य प्रस्ताव में शामिल था या थे? स्वतंत्र भारत और इसके संविधान की शक्तियों एवं प्राधिकार का स्रोत लोग होंगे। अल्पसंख्यकों और अन्य पिछड़े वर्गों को पर्याप्त सुरक्षा प्रदान की जाएगी। भारत विश्व शांति को बढ़ावा देने के लिए पूर्ण और स्वेच्छापूर्ण योगदान करेगा। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, संविधान सभा द्वारा जो उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया गया था उसमें यह बात बोली गई थी कि संप्रभु एवं स्वतंत्र भारत और इसके संविधान की सभी शक्तियों और प्राधिकार का स्रोत भारत के लोग होंगे। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहां पर आपका सेकंड वाला कथन यह भी सही है। अल्पसंख्यकों, पिछड़े एवं जनजातीय क्षेत्रों, दलितों और अन्य पिछड़े पिछड़े वर्गों को पर्याप्त सुरक्षा प्रदान की जाएगी, यह भी इस उद्देश्य प्रस्ताव में शामिल था। यहां पर आपका थर्ड वाला यह भी सही है कि भारत विश्व शांति को बढ़ावा देने के लिए पूर्ण और स्वेच्छापूर्ण योगदान करेगा, यह भी इस उद्देश्य प्रस्ताव में शामिल था। तो तीनों ही बातों सही हैं, तो आपका सही आंसर होगा ग्यारह का ए, एक दो और तीन। बारहवां प्रश्न है आपका, हाल ही में सुर्खियों में रही भुंगलोटी है देशज पक्षी की एक विलुप्त प्रजाति, ओंगे जनजाति का एक जनजातीय त्यौहार, रंजक बनाने के लिए प्रयुक्त एक पादप प्रजाति, परंपरागत लोक चित्रकला की एक शैली। ठीक है, भुंगलोटी जो है ये एक लता है, यानी एक बेल है, जिसे कटहल के वृक्ष की जड़ों के रस के साथ मिलाने पर केसरिया रंग प्राप्त होता है। परंपरागत रूप से इसका उपयोग बौद्ध भिक्षुओं के वस्त्रों को रंगने के लिए किया जाता है। तो यहां पर आपका सही आंसर है बारह का सी, रंजक बनाने के लिए प्रयुक्त एक पादप प्रजाति।
तेरहवां प्रश्न है आपका, भारत की संविधान सभा के सदस्य थे प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित, अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित, नाम निर्देशित। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, भारतीय संविधान सभा में कोई भी सदस्य प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित नहीं था, तो पहला वाला तो गलत हो जाएगा। देसी रियासतों के सदस्य नाम निर्देशित किए गए थे और ब्रिटिश प्रांतों के सदस्य अप्रत्यक्ष रूप से प्रांतीय विधानसभाओं से निर्वाचित किए गए थे। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा तेरह का सी, केवल दो और तीन। चौदहवां प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान को एक जीवंत दस्तावेज कहा जाता है क्योंकि भारतीय संविधान समाज की बदलती आवश्यकताओं के अनुसार संशोधित किया जा सकता है। संविधान राजनीतिक वर्ग और न्यायपालिका दोनों के लिए व्याख्या हेतु पर्याप्त लचीलापन प्रदान करता है। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, भारतीय संविधान एक पवित्र दस्तावेज है, किंतु यह स्थिर नहीं है, यानी स्थैतिक नहीं है। यदि समाज द्वारा मांग की जाती है तो इसमें संशोधन किया जा सकता है। स्वतंत्रता के पश्चात समाज की आवश्यकताओं के अनुसार इसमें कई संशोधन या उपबंध ऐड किए गए और विधियों का निर्माण भी किया गया। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। संविधान के अस्तित्व में आने के समय से ही राजनीतिक वर्ग और न्यायपालिका द्वारा इसकी कई व्याख्याएं की गई हैं। न्यायिक घोषणाओं या निर्णयों के माध्यम से ऐसे कई सिद्धांत स्थापित हुए हैं जिनका उल्लेख मूल संविधान में नहीं था, जैसे आधारभूत ढांचे का सिद्धांत। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों कथन सही है। आपका सही आंसर होगा चौदह का सी, एक और दो दोनों। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, संघ लोक सेवा आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? यह चयनित उम्मीदवारों की सेवाओं के वर्गीकरण और कैडर प्रबंधन के लिए अधिदेशित है। यह अपनी वार्षिक निष्पादन रिपोर्ट संसद को प्रस्तुत करता है। इसकी अधिकारिता को संसद द्वारा निर्मित अधिनियम द्वारा विस्तारित किया जा सकता है। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। यूपीएससी अखिल भारतीय सेवाओं और केंद्रीय सेवाओं के ग्रुप ए और ग्रुप बी में भर्ती से संबंधित है। यह पदोन्नति एवं अनुशासनात्मक मामलों पर सरकार द्वारा सलाह मांगे जाने पर उसे सलाह देता है। यह सेवाओं के वर्गीकरण, वेतन और सेवा शर्तों, कैडर प्रबंधन, प्रशिक्षण आदि से संबंधित नहीं है। यानी ये सारी चीजें या, या ये सारे विषय जो हैं इनका प्रबंधन भारत सरकार के कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग द्वारा किया जाता है, न कि यूपीएससी द्वारा। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। यूपीएससी प्रत्येक वर्ष राष्ट्रपति को अपने निष्पादन से संबंधित एक रिपोर्ट प्रस्तुत करता है और राष्ट्रपति इस रिपोर्ट को संसद के दोनों सदनों के समक्ष रखवाता है। तो ये अपनी रिपोर्ट सीधे सीधे संसद को प्रस्तुत नहीं करता है, बल्कि राष्ट्रपति को प्रस्तुत करता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा।
यूपीएससी को संसद द्वारा संघ की सेवाओं से संबंधित अतिरिक्त कार्य सौंपे जा सकते हैं। संसद यूपीएससी के अधिकार क्षेत्र में किसी प्राधिकरण, निगम, निकाय या सार्वजनिक संस्थान की कार्मिक प्रणाली को भी रख सकती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है, यानी इसकी अधिकारिता को संसद द्वारा निर्मित अधिनियम द्वारा विस्तारित किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा पंद्रह का सी, केवल थर्ड। सोलहवां प्रश्न है आपका, संविधान की प्रस्तावना के अनुसार जैसा कि संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था, निम्नलिखित में से कौन से विशेषणों का प्रयोग भारतीय गणराज्य को परिभाषित करने के लिए किया गया था? समाजवादी, संप्रभु, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए यहां पर प्रश्न में एक लाइन आई है, उस लाइन पर आपको विशेष ध्यान देना होगा, जैसा कि संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था। यानी कहने का मतलब यह है कि हमारा जो मूल संविधान था, मूल संविधान में जो जो चीजें शामिल थी, जब हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था उस समय जो जो शब्द शामिल थे उन पर आपको ध्यान देना होगा, और जो शब्द बाद में ऐड किए गए हैं उन पर भी आपको ध्यान देना होगा। तो संविधान की प्रस्तावना भारतीय गणराज्य को संप्रभु, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतांत्रिक के रूप में परिभाषित करती है। इनमें से संप्रभु और लोकतांत्रिक शब्द संविधान सभा द्वारा अंगीकृत प्रस्तावना का भाग थे, जबकि समाजवादी और पंथ निरपेक्ष को, इन दोनों को बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में ऐड किया गया। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा सोलह का बी, केवल दो और चार जो शब्द हैं, ये संप्रभु और लोकतांत्रिक, ये संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किए गए थे, जो कि हमारे प्रस्तावना में एडॉप्ट कर लिए गए थे, जबकि समाजवादी और पंथ निरपेक्ष को बाद में ऐड किया गया है। सत्रहवां प्रश्न है आपका, संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। इसे राष्ट्रपति द्वारा संबंधित राज्य विधानसभाओं के अनुरोध पर गठित किया जा सकता है। इसके सदस्य छह वर्ष की अवधि के लिए या बासठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक जो भी पहले हो पद धारण करते हैं। यह अपना वार्षिक प्रतिवेदन राष्ट्रपति को प्रस्तुत करता है। संविधान दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान करता है। संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग को संबंधित राज्य विधानसभाओं के अनुरोध पर संसद के एक अधिनियम द्वारा गठित किया जा सकता है। यानी इसका गठन राष्ट्रपति नहीं करते हैं, बल्कि संसद के एक अधिनियम द्वारा यह गठित होता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन यहां पर बिल्कुल सही है। इसके सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। इसके सदस्य छह वर्ष की अवधि के लिए या बासठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक जो भी पहले हो पद धारण करते हैं। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। देखिए यह अपने वार्षिक जो प्रतिवेदन है ये राष्ट्रपति को नहीं बल्कि ये राज्य के राज्यपाल को यानी गवर्नर को सौंपता है।
तो यहां पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा, यानी यह अपनी रिपोर्ट संबंधित राज्य के राज्यपालों को प्रस्तुत करता है और प्रत्येक राज्यपाल राज्य विधायिका के समकक्ष इस रिपोर्ट को रखवाता है। तो यहां पर एक और तीन कथन सही नहीं है, तो आपका सही आंसर होगा सत्रह का सी, केवल एक और तीन सही नहीं है। अठारहवां प्रश्न है आपका, भारत के सॉलिसिटर जनरल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। भारत के सॉलिसिटर जनरल पद का उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है। सॉलिसिटर जनरल की भूमिका महान्यायवादी को उसके आधिकारिक उत्तरदायित्वों को पूरा करने में सहायता करना है। देखिए, महान्यायवादी के अतिरिक्त भारत सरकार के अन्य विधि अधिकारी भी हैं और ये भारत के सॉलिसिटर जनरल और भारत के एडिशनल सॉलिसिटर जनरल हैं। आपके संविधान में आर्टिकल 76 जो है, इसमें महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल की व्यवस्था की गई है, जबकि संविधान में कहीं भी भारत के सॉलिसिटर जनरल पद का उल्लेख नहीं किया गया है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। यहां पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। देखिए, जो सॉलिसिटर जनरल है ये महान्यायवादी को उसके आधिकारिक उत्तरदायित्वों को पूरा करने में सहायता करता है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन सही है। आपका सही आंसर होगा अठारह का बी, केवल दो। उन्नीसवां प्रश्न है आपका, भारत के लिए संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले रखा था? जवाहरलाल नेहरू, एम एन रॉय ने, सुभाष चंद्र बोस ने, महात्मा गांधी ने। 1934 में, 1934 में एम एन रॉय द्वारा भारत के लिए एक संविधान सभा का विचार सबसे पहले रखा गया था और वे भारत में साम्यवादी आंदोलन के प्रणेता और अतिवादी लोकतंत्रवाद के पैरोकार थे। तो यहां पर आपका सही आंसर है उन्नीस का बी वाई, यानी एम एन रॉय द्वारा सबसे पहले संविधान सभा का विचार प्रस्तुत किया गया था। बीसवां प्रश्न है आपका, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। यह इस सिद्धांत के लिए प्रतिबद्ध है कि इसके सदस्यों में से किसी एक के विरुद्ध हमले को सभी के विरुद्ध हमला माना जाएगा। इसका मुख्यालय ब्रसेल्स, बेल्जियम में है। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, जिसे उत्तरी अटलांटिक गठबंधन भी कहा जाता है, यह 27 यूरोपीय देशों, दो उत्तरी अमेरिकी देशों और एक यूरेशियाई देश के बीच अंतर सरकारी सैन्य गठबंधन है। यानी कुल मिलाकर इसमें वर्तमान में 30 सदस्य देश हैं। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। नाटो इस सिद्धांत के लिए प्रतिबद्ध है कि इसके सदस्यों में से किसी एक के विरुद्ध हमले को सभी के विरुद्ध हमला माना जाएगा। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहां पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है कि इसका मुख्यालय ब्रसेल्स, बेल्जियम में है। तो यहां पर आपका एक और दो दोनों कथन सही है, तो आपका सही आंसर होगा बीसवें का सी, यानी एक और दो दोनों।
इक्कीसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। आपातकाल के दौरान भारत के संघीय ढांचे के एकात्मक स्वरूप में परिवर्तन जर्मनी के वीमर संविधान से लिया गया है। आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन भारतीय संविधान की एक अनूठी विशेषता है। देखिए, आपका पहला वाला कथन यहां पर सही नहीं है। आपातकाल के दौरान केंद्र सरकार सर्वशक्तिमान हो जाती है और राज्य केंद्र के पूर्ण नियंत्रण में आ जाते हैं और यह संविधान में औपचारिक संशोधन के बिना ही संघीय ढांचे को एकात्मक स्वरूप में परिवर्तित कर देता है। राजनीतिक व्यवस्था का संघीय से एकात्मक स्वरूप में इस तरह का परिवर्तन विश्व के किसी भी संविधान से नहीं लिया गया है। तो आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों के निलंबन की जो विशेषता है ये जर्मनी के बीमर संविधान से ली गई है, यानी कि जर्मनी के बीमर संविधान से विशेषता ली है, ये हमारे संविधान की अनूठी विशेषता नहीं है, यानी हमने अपने आप से नहीं रखी है, बल्कि हमने जर्मनी के बीमर संविधान से इसे अडॉप्ट किया है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन ये गलत हो जाएगा। यहां पर आपका एक और दो दोनों ही कथन गलत है, तो यहां पर आपका सही आंसर होगा इक्कीस का डी, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा। बाईसवां प्रश्न है आपका, राज्यों को पुनर्गठित करने की संसद की शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, इस प्रकार के परिवर्तनों पर विचार करने वाला कोई भी विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व सिफारिश से ही संसद में पेश किया जा सकता है। अनुच्छेद तीन के तहत किसी राज्य के क्षेत्र को कम करने की संसद की शक्ति में किसी भारतीय क्षेत्र को एक विदेशी राज्य को सौंपने की शक्ति शामिल है। राज्यों के पुनर्गठन के उद्देश्य से संबंधित कोई भी विधेयक संसद में विशेष बहुमत से पारित किया जाता है। राज्यों के पुनर्गठन के संबंध में परिवर्तनों पर विचार करने वाला कोई भी विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व सिफारिश से ही संसद में पेश किया जा सकता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत किसी राज्य के क्षेत्र को कम करने की संसद की शक्ति में किसी भारतीय क्षेत्र को एक विदेशी राज्य को सौंपने की शक्ति शामिल नहीं है। अर्थात अगर हमें कोई भारतीय क्षेत्र किसी विदेशी देश को सौंपना है तो उसके लिए हमें संविधान संशोधन करना पड़ेगा। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यहां पर आपका तीसरा वाला कथन यह भी गलत है। राज्यों के पुनर्गठन के उद्देश्य से संबंधित कोई भी विधेयक संसद में साधारण बहुमत से पारित किया जाता है, न कि विशेष बहुमत से। तो यहां पर आपका तीसरा वाला कथन यह भी गलत हो जाएगा। यहां पर आपका केवल एक कथन सही है, आपका सही आंसर होगा बाईसवें का ए, केवल एक। तेईसवां प्रश्न है आपका, राज्य के महाधिवक्ता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। वह राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है। राज्य के महाधिवक्ता के रूप में नियुक्त होने के लिए उसकी आयु कम से कम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। उसका पारिश्रमिक राज्यपाल द्वारा निर्धारित किया जाता है।
संविधान में अनुच्छेद एक सौ पैंसठ द्वारा राज्यों के लिए महाधिवक्ता के पद की व्यवस्था की गई है। वह राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है और महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल करता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। महाधिवक्ता के लिए पात्रता शर्तों में न्यूनतम आयु की सीमा शामिल नहीं है, तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। महाधिवक्ता ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के योग्य हो। तीसरा वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। महाधिवक्ता का पारिश्रमिक संविधान द्वारा निर्धारित नहीं है, उसे वह पारिश्रमिक मिलता है जो राज्यपाल द्वारा निर्धारित किया जाता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन सही है। यहाँ पर आपका केवल एक और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है तेईसवें का सी, केवल एक और तीन। चौबीसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी रिट निजी व्यक्ति के साथ साथ सार्वजनिक प्राधिकरण के विरुद्ध भी जारी की जा सकती है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध। आपको यहां पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट निजी व्यक्तियों के साथ साथ एक सार्वजनिक प्राधिकरण के विरुद्ध भी जारी की जा सकती है, जबकि आपकी अन्य रिटें परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण ये केवल सार्वजनिक प्राधिकरणों के विरुद्ध ही जारी की जा सकती हैं। ये बंदी प्रत्यक्षीकरण निजी प्राधिकरण के लिए भी और सार्वजनिक प्राधिकरण दोनों के विरुद्ध ये जारी की जा सकती है। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा चौबीस का ए, यानी केवल एक। पच्चीसवां प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तैंतीस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही है। अनुच्छेद तैंतीस के तहत विधि निर्माण की शक्ति केवल संसद को प्रदान की गई है, न कि राज्य विधानसभाओं को। अनुच्छेद तैंतीस के तहत निर्मित विधियों को किसी मूल अधिकार के उल्लंघन के आधार पर किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। अनुच्छेद तैंतीस के तहत निर्मित विधियां केवल युद्धक कर्मियों और सशस्त्र बलों के अधिकारियों को सम्मिलित करती हैं। अनुच्छेद तैंतीस संसद को सशस्त्र बलों, अर्धसैन्य बलों, पुलिस बलों, खुफिया एजेंसियों के सदस्यों के मूल अधिकारों को प्रतिबंधित या निरस्त करने का अधिकार प्रदान करती हैं। अनुच्छेद तैंतीस के तहत विधि निर्माण की जो शक्ति है वो केवल संसद को प्रदान की गई है, न कि राज्य विधानसभाओं को। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन ये बिल्कुल सही है। संसद द्वारा निर्मित ऐसी किसी भी विधि को किसी मूल अधिकार के उल्लंघन के आधार पर किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन यह भी सही है। देखिए, सशस्त्र बलों के सदस्यों के जो वाक्यांश है, यानी जो सशस्त्र बलों के सदस्य वाला जो वाक्यांश है, इसमें युद्धक कर्मी और गैर युद्धक कर्मी दोनों ही शामिल हैं। यानी कहने का मतलब यह है, इसमें नाई, बढ़ई, मैकेनिक, रसोईया, चौकीदार, बूट मेकर, दर्जी आदि जैसे ये कर्मचारी भी शामिल हैं जो कि गैर युद्धक कर्मचारी हैं। यानी अनुच्छेद तैंतीस के दायरे में युद्धक के साथ साथ गैर युद्धक कर्मचारी भी सेना के शामिल हो जाते हैं। तो यहां पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा, केवल पहला वाला कथन सही है। तो आपका सही आंसर है पच्चीस का ए, केवल एक और दो।
तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।